Hello everyone, welcome back to All India Students Community. दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार All India Students Community में। जैसा कि मैंने आप लोगों से कल वादा किया था कि नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UP police constable की अगर आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करते हैं तो आपकी पहली सैलरी क्या होगी। एक तो वो डिस्कस करने वाले हैं, दूसरा मैं आज आपके इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप लक्की बहुत हैं, बहुत किस्मत वाले हैं। कारण क्या है उसके बारे में जानेंगे। दूसरा, अगर आप कहीं और से तैयारी कर रहे हैं या फिर आपने कोई पेड बैच खरीदा हुआ है या पे करके आप कहीं से पढ़ाई कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए नहीं है। ये चैनल सिर्फ उसके लिए है जो फ्री ऑफ कॉस्ट, जो थोड़ा सा ढंग से तैयारी करना चाहते हैं, जो आगे बढ़ना चाहते हैं, जिनको फ्री ऑफ कॉस्ट गाइडेंस चाहिए, उन लोगों के लिए चैनल है। वह इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बाकी थोड़ा दूर रहे चैनल से, क्योंकि आपका मेंटल एटीट्यूड जिस तरीके का हो चुका है आपके काम ये चैनल आएगा नहीं। ये चैनल सिर्फ उन लोगों के लिए काम कर रहा है जो स्टूडेंट्स थोड़ा सा मेहनत करके सही तरीके पर चलकर और अपना सिलेक्शन को प्राप्त करें। ये मार्केट नहीं है, ये सिर्फ एक रास्ता दिखाने के लिए है कि किस तरीके से आप चीज़ों को कवर कर सकते हैं और कितने कम एफर्ट्स के साथ एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं किस चीज़ के बारे में, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की जो आप जानते हैं भर्ती आई है। मैंने बोला लक्की क्यों है आप, क्योंकि 30 साल तक के स्टूडेंट्स इस एग्जाम को फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है, जो ओबीसी एससी एसटी है, और जो 18 से 22 साल तक की एज थी वो 25 साल कर दी गई, यानी कि अगर आपको मौका मिल गया तो लक्की है। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी भर्ती में आपको मौका मिला है। अगर आप फिर भी एग्जाम क्वालिफाई ना कर पाए तो फिर शर्म की बात है। फिर आपको देखो, ये मैं ये तो नहीं बोलूंगा कि डूब के मर जाना चाहिए, लेकिन उससे कम भी नहीं होना चाहिए, है ना। हाँ, ऑब्वियसली 35 लाख के आसपास फॉर्म भरे जा सकते हैं, 30 लाख के आसपास बच्चे एग्जाम में बैठेंगे। 30 लाख अगर फॉर्म भरेंगे तो 25 से या 20, 20 लाख के आसपास फॉर्म पेपर देने बैठेंगे, उसमें से 60,000 बच्चे बहुत होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर अभी भी 15-20 दिन में ढंग से मेहनत कर लोगे ना तो ये एग्जाम ऐसा नहीं है कि इसको क्वालिफाई ना कर सको। दूसरा, जैसा कि बताए 60,244 आप लोगों की वैकेंसी, जो कि इतिहास बनाया है यूपी वालों ने भाई। अब आप लोगों का सवाल था कि इन हैंड सैलरी क्या होगी, पहली इन हैंड सैलरी कितने लोगों का था ये सवाल, जानने थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाएगा यार कि पहली बार पहली सैलरी हाथ में आएगी तो कितनी आएगी। तो जैसा कि आप सब जानते होंगे कि आप लोगों का जो बेसिक पे है वो कितना है, 21,700 है आप लोगों का बेसिक पे इस समय। अब इस बेसिक पे में अगर मैं बोलूं आप लोगों को इस समय जो यूपी सर, अभी अगर इस बार की बात करूं मैं, जो यूपी गवर्नमेंट दे रही है इस 21,700 पर वो दे रही है छियालीस परसेंट का आप लोगों का डीए, डियरनेस अलाउंस जो गवर्नमेंट की तरफ से दिया जा रहा है, हर हर छठे महीने में बढ़ता रहता है, इस समय दे रहा है छियालीस परसेंट का, ठीक है। तो इक्कीस सात सौ का जो छियालीस परसेंट होता है वो हो जा वो होता है नौ हजार नौ सौ बयासी, ठीक है। तो अगर आपकी सैलरी अगर आपको मिले तो वो हो गई नौ हज़ार नौ सौ बयासी, उसमें कर देंगे ऐड, ठीक है, इक्कीस सात सौ प्लस नौ हज़ार नौ सौ बयासी, तो टोटल आपकी सैलरी बनी इकतीस हज़ार छह सौ बयासी आज के हिसाब से। आज के हिसाब से अगर आप ज्वाइनिंग अब लेते हैं, आपकी ज्वाइनिंग होनी है, टाइम तो लगेगा, तब तक तो चार परसेंट या फिर हो सकता है सात आठ परसेंट कट हो जाएगा। तो एक्सपेक्टेड जिस दिन आपकी जो जॉब लगेगी उस दिन आपकी ये सैलरी कहीं ना कहीं टच कर रही होगी बत्तीस हजार के आसपास, बत्तीस हजार प्लस। आज के हिसाब से आपकी सैलरी इतनी बन रही है, तब बनेगी बत्तीस हजार प्लस। और इकतीस हजार छह सौ बयासी में दो हजार रुपये और ऐड कर लो, ठीक है, खाना पीना, मोटरसाइकिल भत्ता, साइकिल, ये सारी चीजें आके तो टोटल जो सैलरी बनेगी वो अभी भी आपकी बत्तीस क्या साढ़े बत्तीस हजार के आसपास बैठती है। और तब जाकर आपकी सैलरी जो बनेगी वो कहीं ना कहीं तैंतीस हजार को टच करेगी। इन हैंड सैलरी है तैंतीस हजार का दस परसेंट आपका हो सकता है एनपीएस में काट कटने लगे, तो कहीं ना कहीं आपके कटने के बाद, एनपीएस कटने के बाद भी आपको तीस हजार प्लस सैलरी आपको हाथ में मिलेगी। तो देखिए तीस हजार प्लस सैलरी आपको इन हैंड मिलने वाली है, फर्स्ट सैलरी। तो बाहर मेहनत करनी बनती है कि नहीं बनती है, ठीक है। कितना एक्सपेक्ट कर रहे थे आपकी सैलरी कितनी होगी, तो तीस हजार प्लस सैलरी आपको एनपीएस कटने के बाद, अगर एनपीएस थोड़ा लेट कटा तो पहली सैलरी जो आप लोगों को मिलेगी वो कहीं ना कहीं बत्तीस या तैंतीस हजार को टच करेगी। आज के हिसाब से सैलरी आपकी इकतीस हजार छह सौ बयासी बन रही है। क्लियर है? तो भाई तैयारी करो बेहतरीन तरीके से, अच्छी खासी जॉब मिल रही है, वैकेंसी बहुत ज़्यादा मिल रही है, ठीक है। और जो लोग हिंदी के नोट्स लेना चाहते हैं या हमारे साथ फ्री ऑफ कॉस्ट ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं, जहां पर डेली आपको टारगेट्स दिए जा रहे हैं, काफ़ी बच्चे जुड़ चुके हैं, लेकिन वो टारगेट्स आपको खुद पूरे करने होंगे। हम बताएंगे कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किन चीज़ों को नहीं पढ़ना, किन चीज़ों को छोड़ना है, एग्जाम के लिए इतने कम समय में क्या ज़रूरी है, क्या पढ़ना है, क्योंकि सब कुछ तो नहीं पढ़ सकते। इसलिए मैंने बोला ये फ्री वाले स्टूडेंट्स जो हैं, जो गाइडेंस चाहते हैं और मेहनत करके सिलेक्शन लेना ही जिनका मकसद है, वही सिर्फ इस चैनल से जुड़े रहें, वही चैनल, वही वीडियो को लाइक किया करें और वही चैनल को सब्सक्राइब भी रखें, ठीक है। तो ग्रुप का जो लिंक है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया भाई, टेलीग्राम ग्रुप के लिंक भी है, व्हाट्सएप का भी है, उन ग्रुप को ज्वाइन कर लो, आपको जो है वहां पर सारी अपडेट्स मिलती रहेंगी। जो मैं डेली टारगेट्स दे रहा हूँ वो पर वहां पे मिलते रहेंगे। अब कुछ लोग वेट कर रहे होंगे कि सर आप टेस्ट ले रहे थे दो तीन दिनों से, आपने वो लिया नहीं। टेस्ट अब एक जनवरी के बाद शुरू करेंगे, क्योंकि मैं एक जनवरी तक चाहता हूं कि जितना अब तक हिंदी में हो गया वो आप रिवाइज कर लें। और नए स्टूडेंट्स को मैं बता दूं जो जुड़ेंगे, भाई मैंने हिंदी बोला था और पिछले आठ आठ नौ दिनों में हमारा हिंदी लगभग खत्म होने वाला है। स्टूडेंट टेस्ट दे रहे हैं ना, तो सैंतीस में से पैंतीस पैंतीस नंबर लाने लगे हैं मेरे नोट्स पढ़कर। आप भी वे नोट्स ले सकते हैं, नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेलेबल है। ये नंबर है मेरा seven eight two seven zero three four three double four. इस नंबर पर फ़ोन पे, पेटीएम या गूगल पे करके नाइन्टी नाइन रुपीज़ आप स्क्रीनशॉट भेज देना इसी नंबर पर, आपको वो स्क्रीनशॉट का उस पीडीएफ, वो पीडीएफ मिल जाएगा, उसको आप प्रिंट आउट निकलवा के आप आराम से उसकी तैयारी कर सकते हैं। और जिन लोगों ने ले रखा है ना, वो वीडियो भेजिएगा, अगर प्रिंट आउट आपने निकलवा रखा है प्लीज़ भेजिएगा, तो उससे थोड़ा सा क्या होता है कि और स्टूडेंट्स को भी हेल्प मिल जाती है कि किस तरीके के हैं। ठीक है, तो चलो ये थी जानकारी आपकी इन हैंड सैलरी पहले कितनी बनेगी और जब हमारी ज्वाइनिंग हुई थी, ठीक है, सेम सैलरी होती है। अच्छा, मैं एक चीज़, एक सवाल और था काफ़ी स्टूडेंट्स का, जो पीएससी है, फिर उसी के अंदर पुलिस का एक और डिपार्टमेंट है, आप लोगों का फायर सर्विस है और तीसरा सिविल है, ठीक है। अभी जो एक और फॉर्म आए हैं आप लोगों के कांस्टेबल के ही हैं, स्पोर्ट्स कोटा से या फिर दूसरे कंप्यूटर ऑपरेटर, तो जितने भी कांस्टेबल के पद हैं ना ये पुलिस के अंडर में, सबकी सैलरी सेम है, किसी में कोई डिफरेंस नहीं है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है, फर्स्ट सैलरी सेम सबका, ए टू जेड, डिपार्टमेंट कोई भी हो। तो ये डाउट मत रखिएगा कि इस डिपार्टमेंट में ज़्यादा है, इस डिपार्टमेंट में कम। उत्तर प्रदेश सरकार के अधीन जितने भी पुलिस की सेवाएं हैं सिपाही पद पर, उनकी सबकी सैलरी सेम है। क्लियर है? ओके, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और जो टारगेट्स आज मैं ग्रुप पर दूंगा उनको अच्छे से कवर कर लेना। कल रात साढ़े आठ बजे तक का समय होगा, फिर अगले दिन के टारगेट्स आपको दे दिए जाएंगे। Okay, bye, all the best, take care, love you all. ध्यान रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।